असलाम वालेकु मेरे परदेशी भायों जो लोग भी 2023 में हज करना चाहते हैं उन लोग के लिए बहुत बड़ी अफडेट आ चुकी है आप लोग अभी से अपलाई कर सकते हैं हज का जो पैकेज है अलग अलग पैकेज रखा गया है सबसे महेंगा पैकेज है 13000 से उपर है त सबसे कम वाला पैकेज है यह आप लोग के लिए जाना बहुत जोड़ी है ताके कम वाला पैकेज आप अपलाई करके हासिल कर सकते हैं या और हज कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको उतरा चाहूंगा अभी गोल्ड का जो प्राइज है काफी ज्यादा बढ़ चुका है स 7 महीने के अंदर पहली बार गोल्ड का प्राइज इतना हुआ है यानि अगर आप एक ग्राम गोल्ड लेते हैं सोना लेते हैं तो 222 रियाल है 24 क्रेट का तो आप इसे समझ सकते हैं पहले काफी नीचे आ चुका था 170 रियाल के करीब आ चुका था लेकिन अभी 222 रियाल हो भी ओड़िया है एक ग्राम का और अगर एक किलो लेंगे तो यहांप देख सकते हैं प्राइज के लिश्टा आ चुका है अगर आप एक तोला लेते हैं तो उसी सबसे प्राइज देख सकते हैं लेकिन मैं पर ग्राम का 202 रियाल है तो आप इसे समझ सकते हैं काफी ज़्या लिए प्रasmus इंट्राइद हुगा लेकिन इतना फाइदा कई होता है जितना पहले खोड़ेज को इसकाकिन इसका करके हज़ कर सकते हैं तो सबसे पहला पैकेज है 13,150 रियाल जो जराते हज़ के तरफ से यहां पे लिश्ट बताया गया है और दूसरा पैकेज है 10,596 रियाल इसका अलग अलग पैकेज है उसके बाद तीसरा पैकेज है 8,092 रियाल तो यहां पे अब देख सकते हैं उसके बा हाजी कहलाएंगे अगर आप छोटा पैकेज लेगर जाते हैं तो आपका छोटा हाजी कहला ऐसा बिल्कुल नहीं है सब हज करेंगे अरकान वही होगा जो फर्ज है सुनना थे सब आदा करना होगा यानि जिसका जितना महगा पैकेज रहेगा उतना अच्छा होटल मिलेगा खाना मिलेगा फैसलेटी मिलेगा और जिसका जितना लो क्वाल्टी का पैकेज रहेगा उसी रिसाब से उनको फैसलेटी दिया जाएगा लेकिन हज सबको अरकान फूरा करना इसा नहीं कि जो मेंगा पहला पैकेज जा लेगा उसके लिए एटोमेटिक हज हो जाएगा इसा बिलकुल नहीं लोग यह सवाल करते कि भाई एक साथ में हम गोल कितना ले जा सकते हैं तो उनके साथ क्या परिषानिय आती है उसके बाद मैं आपके साथ में श्याध कर दोंगा कितना यहाज सकते हैं झाल झाल